हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मामला क्रांति और आज मैं क्लास ट्वेल्थ के सभी प्यारे बच्चों के लिए लेकर के आई हूं एक बहुत ही मजेदार चैप्टर, ऐसा चैप्टर जो आपके केमिस्ट्री में भी है और physics में भी, और ये चैप्टर आप लोगों को पढ़ना है। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर और आपका जाना पहचाना चैप्टर है, तो बहुत ज्यादा आपको दिमाग खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि बस एक बार हम फटाफट से सारी चीजों को लगातार सीक्वेंस में एक के बाद एक देखते जाएंगे और सारा कुछ यूं फटाफट आपको बन जाने वाला है। काफी छोटा, काफी प्यारा और मस्त चैप्टर आपको ये मिलेगा जिसका नाम है परमाणु। जी हाँ, हम एटम्स के बारे में पढ़ने वाले हैं और कक्षा ग्यारहवीं में आपने एक चैप्टर पढ़ा है physics में, गैसों का अणुगति सिद्धांत, जहां पर आपने, आपने अणुगति सिद्धांत या फिर परमाणु सिद्धांत के बारे में बात किया होगा। ठीक है, बिल्कुल, जो कि दिया गया था किसके द्वारा, डाल्टन जी के द्वारा दिया गया था। और इसके अलावा आप लोगों ने केमिस्ट्री में भी इस तरह से परमाणु सिद्धांत, परमाणु संरचनाओं के बारे में काफी सारी चीजें पढ़ रखी है। तो बिल्कुल आपकी इस चैप्टर की कहानी शुरू होगी डाल्टन के परमाणु सिद्धांत से। और एक बार फिर चैप्टर शुरू करने से पहले मैं सभी प्यारे बच्चों का स्वागत करना चाहूंगी। जल्दी से फटाफट सारे बच्चे आ जाएंगे, इस वीडियो की लिंक शेयर कर देंगे अपने दोस्तों को, सारे फ्रेंड्स को, सारे ग्रुप में, इंस्टा, टेलीग्राम, सारे ग्रुप में शेयर कर देना है, बुला लेना है जल्दी से। और शुरू करेंगे हम आज की क्लास, धमाकेदार क्लास पूरे जोश के साथ। तो भाई शेयर कर दिया है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करना है और लाइक करना है और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। जो नए बच्चे आए हैं सब्सक्राइब जरूर करेंगे हमारे इस चैनल को, जहां आपको लगातार बहुत सारी क्लासेस जो है एकदम धमाकेदार क्लासेस, धमाकेदार टीचर्स के द्वारा लेकर आपको ला कर दी जा रही है। तो बिल्कुल आपको बने रहना है हमारे साथ, जुड़े रहना है हमारे साथ। शुरू करते हैं आज का ये हमारा One Shot, जिसमें आज हम देखेंगे परमाणु के बारे में। तो भाई चैप्टर बिल्कुल जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत से, परमाणु संरचना से ये चैप्टर की कहानी शुरू होगी और किस तरह से परमाणु मॉडल की शुरुआत करी गई। तो भाई हर बार की तरह इस बार भी किसी एक साइंटिस्ट के द्वारा, किसी एक वैज्ञानिक के द्वारा योगदान नहीं, बहुत सारे वैज्ञानिकों के योगदान से हमको जो है जा करके फाइनली मिलता है, फाइनली मिलता है एक सार, है ना। जैसे कि इसके पहले विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति में आप लोगों ने पढ़ा था, बहुत सारी चीजें पढ़ी थी, हर्ट्ज जी ने शुरू करा था और आइंस्टीन जी ने ला करके उसको फाइनली आइंस्टीन के समीकरण में खत्म किया था। वैसा ही यहाँ पर जो है डाल्टन जी ने शुरू किया है और फाइनली जो है यहाँ पर बोर के परमाणु मॉडल में जाकर के खत्म होगा। तो उस बीच की सारी कहानी, थॉम्सन का परमाणु सिद्धांत, इसके क्या जो है सीमाएं आ रखी आ, आ गई, जिसकी वजह से जो है वो पूरी तरीके से एक्सप्लेन नहीं हो पाया, जिसके बाद जो है रदरफोर्ड जी ने जो है रदरफोर्ड जी ने अपने कुछ प्रयोग किए जहां पर आ, मतलब कि परमाणु सिद्धांत के बारे में थोड़ा डिटेल में चर्चा, मतलब डिटेल में जो है हम लोगों को थ्योरी प्राप्त हुई। और उसके बाद जो है परमाणु के बाद जो है नाभिक की कहानी शुरू हुई, जो कि आप अगले चैप्टर में पूरी उसकी कहानी पढ़ने वाले हो। और उसके बाद रदरफोर्ड जी के काफी सारे एक्सपेरिमेंट्स के बाद और उन्होंने जो भी कंक्लूजन दिए, तो जो भी कमी वहां रह गई उस कमी को पूरा किया किन्होंने, बोर ने। बोर जी के परमाणु, नील बोर इनका नाम है, साइंटिस्ट का नाम, जिन्होंने अपने परमाणु मॉडल में वो सारी कमियों को, काफी सारी कमियों को दूर किया। लेकिन बात यह हो गई कि इनका भी जो एक्सप्लेनेशन है कंप्लीटली नहीं है, पर यहां पर भी कुछ ना कुछ सिद्धांत में सीमाएं हैं, तो उन सीमाओं के बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद हम ऊर्जा के क्वांटीकरण के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से एक परमाणु में जो ऊर्जा होती है उसको क्वांटीकरण किस तरीके से होता है। क्वांटीकरण आप लोगों ने इसके पहले आवेशों का क्वांटीकरण चैप्टर वन में पढ़ा था, याद रखना है। बिल्कुल उसी तरीके से यहां पर जो है परमाणु की ऊर्जा का क्वांटीकरण आप लोगों को पढ़ना है। ऊर्जा स्तर आरेख के बारे में पढ़ेंगे कि किसी भी परमाणु के अंदर ऊर्जा का स्तर कैसे होता है, उसका आरेख कैसे बनता है, ये हम लोग समझेंगे। और हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन के ऊर्जा का स्तर हम लोगों को समझना है, जो कमी यहां पर बोर के सिद्धांत में रह गई है वो आगे किस प्रकार से जो है उसका एक्सप्लेनेशन हमको मिलेगा, वो हम लोगों को आगे चल के हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन के ऊर्जा स्तर और हाइड्रोजन परमाणु का उत्सर्जन वर्णक्रम, ये सारी चीजें जो है आगे चल करके हम लोगों को सारी चीजों को धीरे धीरे जो है एक्सप्लेन कंप्लीटली हम लोगों को एक्सप्लेनेशन आगे पूरा मिलता जाएगा परमाणु के बारे में। और उत्तेजन और आयनन विभव क्या होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसकी परिभाषा आपको पूछ भी सकता है और काफी काफी आ, मतलब कि इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। छोटा टॉपिक, इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको दो या तीन नंबर के सवाल आपको पूछ सकते हैं। हाइड्रोजन परमाणु का अवशोषण संक्रमण देखना है आपको किस तरीके से होगा वहां पर। बोर के क्वांटमीकरण के द्वितीय अभिग्रहित का डी ब्रॉगली के द्वारा किस तरीके से यहाँ पर डी ब्रॉगली आप लिख सकते हैं, मिस हो गया है, डी ब्रॉगली के द्वारा किस तरीके से स्पष्टीकरण दिया गया है, इस थ्योरी को हमको जो है समझना है। तो ये रहे टॉपिक जो आपको इस परमाणु चैप्टर में पढ़ने हैं। शुरू करते हैं तो भाई परमाणु, तो परमाणु आप पूरे अगर इस ब्रह्मांड की बात करेंगे, है ना, पूरा मतलब जितना भी आपके समझ तक आप जितना सुने हो जानते हो, वैसे ये हमारी दुनिया जो है हमारी समझ के परे अभी भी है। इतने सारे खोज किए जाने के बावजूद हमारी समझ के परे है, लेकिन जितनी बात हम जानते हैं वो सारी चीजें हम उन, उनकी चर्चा हम इस चैप्टर में करने वाले हैं। तो इतना बड़ा जो ब्रह्मांड है वो किससे मिलकर के बना है, तो बहुत ही छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना है, बहुत ही सूक्ष्म कणों से, छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना है, जो कि जब आप लोगों ने पढ़ा अणुगति सिद्धांत, जब आप लोगों ने पढ़ा परमाणु सिद्धांत डाल्टन के द्वारा जब दिया गया, तो वहां पर यही बताया गया कि जो पूरा ब्रह्मांड है उसका कोई भी पदार्थ हो वो काफी ज्यादा सूक्ष्म छोटे छोटे कणों से जो मिलकर बना है। सबसे छोटा कण परमाणु कहलाता है, जिसको और ज्यादा विभक्त नहीं किया जा सकता, और सबसे छोटा कण परमाणु है, यही बताया गया परमाणु सिद्धांत में। लेकिन हमें बाद में आगे चल के पता चला कि नहीं भाई, परमाणु के अंदर नाभिक भी होता है और उस नाभिक में जो है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन उपस्थित होता है, बाह्य कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। ये आगे चल के हम लोगों को पता चलता गया, ठीक है। लेकिन जब किसी भी चीज की खोज होती है, शुरुआत होती है, तो शुरुआत में ही हमको सारी चीजें नहीं पता चल जाती है भाई, है ना। तो इसीलिए कोई भी अगर खोज हुई है तो वो एकदम से सत्य है ऐसा नहीं है, क्योंकि उसके अंदर अगर आप डिटेल में, डेप्थ में जाओगे तो और उसके अंदर हम लोगों को काफी सारी चीजें जो है मिलती जाती है। तो उसी तरीके से परमाणु की कहानी में भी यही हुआ कि सूक्ष्म कणों को परमाणु सिद्धांत के द्वारा, डाल्टन के द्वारा बताया गया कि सबसे छोटा कण परमाणु है, ठीक है। अब जब सबसे छोटा कण परमाणु है, ठीक है, और परमाणु, ये चित्र तो जस्ट मैंने आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग चीजें मतलब जो है दिखाने के लिए मैं ये लेकर के आई। देखो परमाणु, सबसे छोटा कण परमाणु, पर एटम बम आप लोगों ने सुना होगा परमाणु बम के बारे में। तो भाई सबसे छोटा कण परमाणु की कहानी जब हम पढ़ रहे हैं तो कहानी के शुरुआत में हम लोग देख लेते हैं कि छोटा सा परमाणु, छोटा सा कण मतलब इतना बड़ा खतरनाक परमाणु बम भी बना सकता होगा आगे चल करके। ऐसा किसी साइंटिस्ट ने जब उन्होंने खोज किया होगा ना, डाल्टन भाई साहब ने, तब कभी सोचा ही नहीं होगा भाई कि मैं जिस परमाणु की खोज आज कर रहा हूं वो परमाणु बम के रूप में भी कभी बन सकता है। तो सोच रहे हो कहानी शुरू हुई थी यहां से, और कहानी जो है अभी जो चल रही है वर्तमान में, मतलब काफी खौफ डर देशों में इनका होता है और ऐसा वैसे कभी भी होना नहीं चाहिए। लेकिन हाँ, कहां तक के मतलब कितनी दूर तक के जो है उसकी ताकत पहुंचती है, ये आप लोग चित्र के माध्यम से देख सकते हो। वापस से हम आ जाते हैं अपने टॉपिक में। तो परमाणु संरचना की जब बात हम कर रहे हैं तो बिल्कुल परमाणु संरचना शुरुआत में जो है, जैसे कि मैंने आपको परमाणु सिद्धांत से सब बताया, तो वहां पर जो है परमाणु के बारे में यही बताया गया परमाणु सिद्धांत में डाल्टन के द्वारा परमाणु सिद्धांत, ठीक है। ये परमाणु सिद्धांत सबसे पहले किसके द्वारा दिया गया, तो डाल्टन के द्वारा दिया गया। तो डाल्टन ने सिर्फ यही बताया कि सबसे छोटा कण है, ठीक है, सबसे छोटा कण है। इनके बाद आए जे जे थॉम्सन जी। कौन आए इनके बाद? जे जे थॉम्सन जी, ठीक है। तो थॉम्सन जी ने जो है कुछ और चीजें बताई, कुछ और एक्सप्लेनेशन बताया जिसके बारे में हम पढ़ेंगे अभी, ठीक है, पढ़ेंगे अभी आ, मतलब पर वो पूरा कंप्लीटली सही नहीं हुआ। उसके बाद जो है कौन आए, रदरफोर्ड जी आए, ठीक है। तो उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करे, क्योंकि जब थॉम्सन जी ने जब बताया ना तो उन्होंने बस जो है एक थ्योरी बता दी थी, ठीक है, एक्सपेरिमेंटल वे में नहीं बताया था। तो रदरफोर्ड जी ने उस चीज को कहा कि भाई अब इतने अच्छे आ, कोई मतलब कि बहुत ही कोई बड़ा पर्सन कुछ ऐसा अगर थ्योरी दे रहा है तो कहीं तो उसमें कुछ सच्चाई होगी, तो उसको प्रयोग के माध्यम से सिद्ध करके देखते हैं। तो जब वो सिद्ध करने के लिए गए तो कुछ और ही उनको मिल गया, और भी कुछ मिल गया जो वहां पर जो है रदरफोर्ड का परमाणु रदरफोर्ड के मतलब एक्सपेरिमेंटल के नाम, एक्सपेरिमेंट के नाम से प्रसिद्ध हो गया, बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध हो गया। अगर देखो बाकी तो अभी हम कहानी देख रहे हैं परमाणु की, पर अगर क्वेश्चन की बात करें एग्जाम में क्वेश्चन, तो रदरफोर्ड का जो है आपका एक्सपेरिमेंट आपको पूछ सकता है थ्योरी में, बोर्ड एग्जाम की अगर हम बात करें तो, ठीक है। और रदरफोर्ड जी के बाद जो है नील बोर जी, नील बोर जी आए, जिन्होंने अपना परमाणु सिद्धांत दिया। तो फिलहाल अभी इन नील बोर जी का ही परमाणु सिद्धांत जो है चल रहा है और उसके आगे की कहानी जो है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में जब हम लोगों ने पढ़ा तो वहां पर काफी सारी चीजें हम लोगों को पता चलेगी जो यहाँ पर कमियां रह गई, पर फिलहाल जो है यही नील बोर जी का सिद्धांत ही परमाणु मॉडल अभी फिलहाल जो है चल रहा है। अभी बात करें अगर परमाणु संरचना की, तो परमाणु संरचना के लिए जो कहानी शुरू हुई थी डाल्टन जी के द्वारा, वो कब शुरू की गई थी? तो बिल्कुल ये जो है शुरू करी गई थी 1803 में डाल्टन जी ने सिद्धांत प्रतिपादित किया और इस सिद्धांत के द्वारा प्रत्येक छोटे-छोटे कणों का जो आ, मतलब कि कोई भी पदार्थ जो प्रत्येक छोटे-छोटे कणों से बना होता है उसको परमाणु नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? परमाणु नाम दिया गया। डाल्टन के अनुसार परमाणु जो है किसी भी भौतिक अथवा रासायनिक अवस्था में विभाजित नहीं किया जा सकता है, ऐसा उन्होंने कहा कि परमाणु को कभी भी हम जो है अलग नहीं कर सकते हैं, विभाजित नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आ, लेकिन आपको भी पता है कि इलेक्ट्रॉन्स जो है निकल करके बाहर जाते हैं, किसी दूसरे में मिल जाते हैं, ठीक है। तो चीजें बदल गई, आगे चल करके चीजें बदल गई, पर फिलहाल जो परमाणु संरचना के बारे में डाल्टन जी ने जो परमाणु सिद्धांत बताया तो वहां पर यही बताया, ठीक है। अब वहां पर जो है एक परमाणु के बारे में बताया गया था, उसके अंदर ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये न्यूट्रॉन्स होते हैं, ये प्रोटॉन्स होते हैं, कक्षाएं होती है, ये आगे चल के पता चला। फिलहाल अभी हमको बस इतना ही पता है कि ये क्या है, सबसे छोटा कण है जिसको हमने कहा, कहा क्या कहा, परमाणु। तो अभी कहानी में बस हमको इतना ही पता है, ठीक है, अभी कहानी में बस हमको इतना ही पता है। फिर जे जे थॉम्सन जी आए। अब इन्होंने कब किया, इन्होंने लगभग जो है आ, आ, काफी सालों बाद, काफी सालों बाद, जैसे कि ये 1803 है तो ये लगभग अठारह सौ संतानवे में, ठीक है, काफी लंबे समय के बाद अठारह सौ संतानवे में जे जे थॉम्सन जी ने परमाणु के संपूर्ण धनात्मक आवेश, द्रव्यमान और त्रिज्या की बात करी कि किसी भी मतलब सबसे छोटे कण की जो त्रिज्या इन्होंने 10 की घात माइनस दस मीटर मतलब कि लगभग एक एंगस्ट्रॉन्ग के बराबर बताई कि इतना छोटा होता है, मतलब कि किसी भी परमाणु की त्रिज्या जो होती है। और ये जो है ठोस गोले के जैसा होता है, ठोस गोले के संपूर्ण आयतन एक समान रूप से क्या होता है, जितने भी इसमें धनात्मक आवेश हैं वो सब तरफ जो है फैले होते हैं, लेकिन ये जो है गोला कैसा होता है, उदासीन होता है। तो या इसका मतलब ये हुआ कि ये गोला उदासीन है और धनात्मक आवेश जो है इस गोले में चारों तरफ जो है पूरे आयतन में फैले हुए हैं, ऐसा बताया उन्होंने, जबकि ऐसा नहीं है, है ना। आगे चल के हम लोगों को पता चलेगा कहानी, रुको, जरा रुको, सब्र करो थोड़ा, कहानी पूरी होगी। अभी फिलहाल सारी तरफ फैली है और क्योंकि यहाँ पर उदासीन है, इसका मतलब ये पता चला कि भाई अगर धनात्मक गोला है और उदासीन भी है, वो आकर्षित नहीं हो रहा है, इसका मतलब जो है वहां पर जो है ऋणात्मक आवेश भी होंगे, धनात्मक आवेश के साथ साथ ऋणात्मक आवेश भी होंगे और अंदर में इसके ऋणात्मक आवेश जो होंगे ये जो है इनको इलेक्ट्रॉन नाम दिया गया, ठीक है, इनको इलेक्ट्रॉन नाम दिया गया ऋणात्मक आवेश को। और अभी धनात्मक आवेश को धनात्मक आवेश ही बोल रहे हैं, अभी प्रोटॉन नाम नहीं दिया गया है, अभी केवल और केवल इलेक्ट्रॉन को नाम दिया गया है, ठीक है, किसको नाम दिया गया, इलेक्ट्रॉन को नाम दिया गया, ठीक है। तो ये हो गया किसका, थॉम्सन का परमाणु मॉडल। पर आप थॉम्सन के परमाणु मॉडल को देखो, ठीक है, देखो एक तो ये बोल रहा है कि सब तरफ फैला हुआ है, जो कि नहीं होता ऐसा, बिल्कुल ऐसा नहीं होता। आपको पता है कि परमाणु कैसा होता है कि परमाणु में जो है इसके जो है धन आवेश जो है कहां पर, नाभिक में उपस्थित होते हैं और यहां पर नाभिक के साथ साथ क्या होते हैं, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं और यहाँ पर धन आवेश और न्यूट्रॉन जो है नाभिक में अंदर उपस्थित होते हैं और जबकि जो इनके इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या करते हैं, बाह्य कक्षाओं में चारों तरफ जो है क्या करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। और यहाँ पर थॉम्सन में क्या, थॉम्सन ने क्या बताया इसकी त्रिज्या के बारे में कि 10 की घात माइनस दस मीटर की त्रिज्या बताई, इस छोटे कण की त्रिज्या 10 की घात माइनस दस मीटर की बताई, पर आगे चल के देखेंगे ये 10 की घात माइनस चौदह मीटर का होता है, है ना। टोटल अगर त्रिज्या की बात करें 10 की घात माइनस चौदह मीटर का होता है। ये नाभिक की त्रिज्या 10 की घात माइनस चार मीटर की बताई गई और यहां पर जो है ये नाभिक के बाहर से लेकर के बाह्य कक्षा की त्रिज्या 10 की घात माइनस दस मीटर की बताई और टोटल इसका बताया गया बाद में जाकर के कि 10 की घात माइनस चौदह मीटर का होता है, बाद में ये बताया गया, ठीक है। तो थॉम्सन जी की अभी कहानी सुन रहे हो, थॉम्सन जी ने बस इतना ही बोला है कि यहां पर पहले तो डाल्टन जी ने ये बताया कि गोल होता है, है ना, सूक्ष्म कण जिसको हम परमाणु कहते हैं और इसको तोड़ नहीं सकते, है ना। उसके बाद पता चला इसको तोड़ नहीं सकते, इसके अंदर जो है धन आवेश और ऋण आवेश इस तरीके से फैले होते हैं सब तरफ, ऐसा बताया गया, ठीक है। अब इसमें लिमिटेशंस क्या क्या हो गई, इसके दोष क्या हो गए, इसके दोष ये हो गए भाई कि मतलब यहाँ पर जो है आ, ये पूर्ण रूप से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है कि इलेक्ट्रॉन एग्जैक्टली कहाँ पर है, प्रोटॉन एग्जैक्टली कहाँ पर है और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, और जो हम आगे अभी पढ़ेंगे, देखो अभी इसके दोष आप समझ नहीं पाओगे, जब धीरे धीरे आप आगे पढ़ते जाओगे तो समझ में आते जाएगा। पर यहाँ पर देखो, यहाँ पर पूर्ण रूप से एक्सप्लेन नहीं किया गया। अब यहाँ पर यह भी एक्सप्लेन नहीं किया गया कि यहां पर जो आवेशों, मतलब कि यहां पर आवेश जो घूम रहे हैं वो आवेशों की जो संख्या है वो पूर्ण गुणज के रूप में है। काफी सारी चीजें हैं, थ्योरी आगे पढ़ोगे तो समझ में आएगा, पर बस इतना समझ लो कि यहां पर दोष है, ये कंप्लीटली एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे। अब क्या एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे ये चैप्टर के अंत में आप खुद समझ जाओगे, मैं ही आपको समझाऊंगी, लेकिन अभी बस इतना समझ जाओ कि ये पूर्ण रूप से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं। जो हम आगे जिस चीजों को सीखेंगे, जिन चीजों को समझेंगे, उनका एक्सप्लेनेशन पूरा नहीं है। अब ये कब पता चला, जब थॉम्सन जी ने परमाणु मॉडल दिया तब सबको यही लगा कि अरे भाई इन्होंने दे दिया, बता दिया, जो बोल रहे हैं वो सही है। लेकिन जब आगे रदरफोर्ड जी ने एक्सपेरिमेंट किया, जिसको अल्फा कल कण प्रकीर्णन प्रयोग, मतलब प्रकीर्णन मतलब स्कैटरिंग की बात करते हैं हम, प्रकीर्णन जैसे आप लोगों ने जो कक्षा दसवीं में और वैसे ट्वेल्थ में भी आप लोगों ने किरण प्रकाशिकी में प्रकीर्णन के बारे में आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तो अल्फा कण लिया, अल्फा कण का प्रकीर्णन प्रयोग किया रदरफोर्ड जी ने, ठीक है। तो वहां पर काफी सारी ऐसी बातें पता चली जो हमको पता चला कि अरे भाई थॉम्सन जी ने तो ये सारी चीजें हमको बताई ही नहीं, उनके द्वारा तो ये सारा चीज एक्सप्लेन किया गया ही नहीं, ठीक है। पर हाँ भाई उनका कंट्रीब्यूशन, उनका जो योगदान है वो महत्वपूर्ण है, क्योंकि धीरे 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 जो है रास्ते खुलते हैं, है ना, धीरे धीरे रास्ते खुलते हैं, एक बार में ही आप मंजिल को नहीं पा सकते, है कि नहीं। तो भाई यहां पर यहां पर उन्नीस सौ ग्यारह में देखो, अठारह सौ संतानवे की बात थी, अठारह सौ संतानवे के बाद उन्नीस सौ ग्यारह में रदरफोर्ड जी आए और इन्होंने जो है एक एक्सपेरिमेंट किया, अल्फा कणों के प्रकीर्णन से संबंधी एक्सपेरिमेंट किया। इस प्रयोग के द्वारा परमाणु में नाभिक के अस्तित्व की स्थापना हुई, नाभिक के अस्तित्व की स्थापना हुई। अब ये नाभिक के अस्तित्व की स्थापना कैसे हुई, कैसे हुई, इस चीज को हम लोगों को समझना है, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है एक मतलब कि अल्फा कणों का एक स्रोत लिया। ये क्या है, अल्फा कणों का स्रोत है, ठीक है, अल्फा कणों का स्रोत है। यहां से क्या निकल रहे हैं, ये आप देख रहे हो लाइट के रूप में जो कण निकल रहे हैं ये अल्फा के कण निकल रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर जो है एक आ, मतलब एक बीच में एक प्लेट रख दिया गया, ठीक है, बीच में एक प्लेट रख दिया गया जिसके बीच में मतलब छेद कर दिया गया जहां से जो है ये अल्फा कण जो है गुजर रहे हैं। और यहां पर एक सोने की पत्ती रखी, तो सोने की पत्ती रखने के भी काफी सारे कारण है, पर आप यहां पर समझो कि यहां पर सोने की जो पत्ती रखी गई है जिसको हम क्या बोलते हैं, गोल्ड फॉइल बोलते हैं, ठीक है। तो इस सोने की पत्ती से इस अल्फा कणों को जो है गुजारा गया, ठीक है। अब इस अल्फा कणों को जब गुजारा गया इस सोने की पत्ती से, तो हमको ये पता चला कि सोने की पत्ती से जो ये अल्फा कण है वो आराम से आसानी से जो है आगे की तरफ बढ़ जा रहे हैं, आराम से आसानी से आगे की तरफ बढ़ जा रहे हैं। और यहां पर जो है प्रकीर्णन की घटना हो रही है। क्या हो रही है, प्रकीर्णन, मतलब स्कैटरिंग हो रही है, प्रकीर्णन हो रही है। अब ये हमको कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए जो है ना मतलब पीछे में लेप लगा हुआ, मतलब एक यहां पर जो है इस तरीके से स्क्रीन रख दी गई जहां पर जो है उनके जितने भी प्रकीर्णन है उनको जो है आ, मतलब यहां पर आ, ऑब्जर्व करा जा रहा है। क्या करा जा रहा है, मतलब उनको देखा जा रहा है, समझा जा रहा है कि किस तरीके से प्रकीर्णित हो रही है, ठीक है। तो यहां पर ये वाली जो घटना हो रही है कि गोल्ड फॉइल से किस तरीके से आगे पास हो रही है और प्रकीर्णन की घटना यहां पर हो रही है, तो इसको जो है हम लोग यहां पर इस डायग्राम से समझेंगे, ठीक है। यहां पर क्या करेंगे, हम इस डायग्राम से समझेंगे। अब आप देखना, मान लो कि ये जो लाइन है, हाँ यहां पर इसको जो है हम एक बारी जीआईएफ में देख लेते हैं। हाँ ये जो लाइन है, मान लो कि ये जो लाइन है, ये मान लो कि गोल्ड फॉइल की लाइन है, ठीक है, गोल्ड फॉइल की लाइन है, गोल्ड फॉइल की लाइन है, ठीक है। अब यहां पर से क्या हो रहे हैं, अल्फा के कण, ये सारे क्या क्या है, ये सारे अल्फा कण हैं, ठीक है, ये सारे क्या है, अल्फा कण है जो यहां पर जो है सोने की पत्ती की तरफ आ रहे हैं। अल्फा कण क्या हो रहे हैं, सोने की पत्ती की तरफ आ रहे हैं। सोने की पत्ती की तरफ जब ये आ रहे हैं, ठीक है, अल्फा कण आ रहे हैं, सोने की पत्ती की तरफ आपतित हो रहे हैं ये कण, और जब ये आपतित हो रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा कण, मतलब कि मान लो कि बहुत सारे कणों की संख्या है 8000, 10,000, इस तरीके से कणों की संख्या है। तो हो क्या रहा है, देखो अभी फिलहाल हम इस चित्र को समझ रहे हैं, ठीक है। ये वाला जो है हम एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, यहाँ पर से देखना है आपको, ये पहला चित्र, ये अल्फा कण स्रोत है, अल्फा कण के स्रोत है ये, और यहाँ पर अल्फा कण यहाँ से आ रहे हैं स्रोत से, और यहाँ पर से छोटे से छेद से होकर के, छोटे से छेद से होकर कि यहाँ पर गोल्ड फॉइल पर, ये जो गोल्ड फॉइल है यहाँ पर जो है गुजर रहे हैं, तो यहाँ से जो है काफी सारे कण आसानी से गुजर कर हम लोगों को यहाँ पर स्क्रीन में स्कैटर होते हुए, मतलब कि यहाँ पर स्क्रीन में हमको प्रकीर्णित होते हुए दिखाई दे रहे हैं, प्रकीर्णित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इसी प्रकीर्णन को जो है हम यहाँ पर थोड़ा डिटेल पर समझ रहे हैं, ठीक है। क्या समझ रहे हैं यहाँ पर हम डिटेल में, हम यहाँ पर डिटेल में समझ रहे हैं कि आ रहे हैं काफी सारे कण, और ज्यादा से ज्यादा 10,000 में से समझ जाओ कि लगभग नाइनटी, नाइनटी नाइन परसेंट, मतलब 99% सारे के सारे जो है मतलब कि इस तरीके से न्यून कोण के साथ चले जा रहे हैं या फिर सीधे चले जा रहे हैं, दूर के हैं वो सीधे चले जा रहे हैं, लेकिन कुछ कण ही ऐसे हैं जो इस तरीके से क्या हो जा रहे हैं, 180 डिग्री पर जो है वापस हो रहे हैं। कुछ कण ही ऐसे हैं जो 180 डिग्री पर वापस हो रहे हैं, ठीक है। या तो फिर कुछ जो ऐसे हैं जो अधिक कोण के साथ इस तरीके से जा रहे हैं, ठीक है। कुछ कण ही हैं, कुछ कण मतलब कि बहुत ही, मतलब परसेंट वाइज मैं बोलूं अगर तो 0.14%, 0.1% इस तरीके से बहुत ही कम। अब यहां पर इस जीआईएफ में आप देख पा रहे हो, देखो इस जीआईएफ में आप देख पा रहे हो, देखो इतने सारे कण, बहुत सारे। अब यहां पर तो 5-6 कण ही आपको दिखाए गए हैं, पर एक्चुअल में हजारों की संख्या में कण होते हैं। तो देखो यहां पर क्या हो रहा है, देखो सारे के सारे कण आगे निकल जा रहे हैं, पर एक जो है वापस इस तरीके से 180 डिग्री के साथ जो है कोण बनाता हुआ वापस जा रहा है, और एक आध दो कण ये है जो अधिक कोण से जा रहे हैं, बाकी के सारे या तो सीधे चले जा रहे हैं या तो कैसे जा रहे हैं, न्यून कोण से जा, न्यून कोण से जा रहे हैं। एक बार फिर से देखो, देखो बहुत सारे कण आ रहे हैं, इसमें से जो है कि बिल्कुल एकदम मतलब कि 0.01% मतलब बहुत ही कम परसेंटेज के जो कण है जो 180 डिग्री का कोण बनाते हुए इस तरीके से आ, आ करके वापस लौट रहे हैं, नहीं तो सारे के सारे कण क्या हो रहे हैं, स्कैटर होके या तो आगे चले जा रहे हैं या न्यून कोण से चले जा रहे हैं, और कुछ कोण कण जो है एक आध कण ऐसे हैं, कुछ 0.14% जो है इस तरीके से अधिक कोण के साथ, जैसे कि मान लो कि यहाँ से ये कोण बन रहा है, ये कोण बन रहा है, तो मान लो कि एक सौ बी-, एक सौ पंद्रह डिग्री का बना, यहाँ पर 180 डिग्री का बना, बाकी तो न्यून कोण बना के या सीधे चले जा रहे हैं, ठीक है, सूक्ष्म मात्रा में। अब हो क्या रहा है यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर हम अल्फा कण जो ले रहे हैं तो अल्फा कण जो है एक धनात्मक आवेशित कण है। अल्फा कण कैसा है, अल्फा कण जो है धनात्मक आवेश है, ठीक है, धनात्मक आवेशित कण है। अब ये धनात्मक आवेशित कण यहाँ पर जो है वापस लौट रहा है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर बीच में कुछ दूरी पर कुछ ऐसी व्यवस्था है जो क्या है, धनात्मक आवेशित है। कैसी व्यवस्था है? धनात्मक आवेशित है, क्योंकि बाकी सारे के सारे कण तो आसानी से पार कर जा रहे हैं गोल्ड फॉइल को, बाकी सारे के सारे कण क्या है, आसानी से पार कर जा रहे हैं गोल्ड फॉइल को। कुछ कण ही ऐसे हैं जो क्या हो रहे हैं, इस तरीके से लौट रहे हैं या फिर अधिक कोण से जा रहे हैं, ठीक है। तो समझ में आया क्यों? क्योंकि अब यहां पर कुछ कण जो है जो वापस लौट रहे हैं, क्यों लौटेंगे? तो यहां पर प्रतिकर्षण हो रहा है, क्योंकि आपका जो अल्फा कण है वो धनात्मक आवेशित कण होता है। बीच में कुछ छोटे से उससे पर, मतलब जैसे कि ये आपका नाभिक है, ये जैसे कि आपका क्या है, ये पूरा का पूरा मान लो कि ये परमाणु है, इसका छोटा सा नाभिक परमाणु है, इसका छोटा सा नाभिक कुछ दूरी पर ही यहाँ पर क्या हो रहा है, कुछ दूरी पर ही यहाँ पर लौट रहा है। मतलब कि ये जो छोटा सा हिस्सा है, ये जो छोटा सा आपका हिस्सा है, ये क्या है, धनात्मक आवेशित है, धनात्मक आवेशित हिस्सा है। इसका मतलब ये है कि सारे जगहों में जो है, सारे जगहों में जो है यहाँ पर इस एरिया में, इस क्षेत्रफल में जो है ऋणात्मक आवेशित कण घूम रहे हैं, और जो धनात्मक आवेशित कण है वो सारे के सारे इस तरीके से बीच में एक झुंड के रूप में है, और इसको नाम दिया गया क्या, नाभिक। यहां से हम लोगों को नाभिक के बारे में पता चला, जिसके बारे में डिटेल हम अपने अगले आने वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। पूरा का पूरा कण यहां पर बीच में इकट्ठा हो गया। अब इस नाभिक के साथ जो है न्यूट्रॉन भी है, ठीक है। अब यहां पर इस नाभिक के साथ क्या है, न्यूट्रॉन भी है, ठीक है। तो ये जो न्यूट्रॉन यहां पर है, ये जो न्यूट्रॉन यहां पर है, न्यूट्रॉन और धनात्मक आवेश मिलकर के यहां पर क्या बना रहे हैं, नाभिक बना रहे हैं, ठीक है। तो यहां से हम लोगों को नाभिक की संरचना के बारे में भी पता चला, और ये वही चीज है जो मैंने आप लोगों को बिल्कुल समझाया था। ये जो है थॉम्सन जी का परमाणु मॉडल है, ठीक है, थॉम्सन जी का परमाणु मॉडल जहां पर सारे तरफ जो है बराबर रूप से, समान रूप से फैला हुआ है, ये बता दिया गया था। और ये जो है अभी हम लोगों ने पढ़ा रदरफोर्ड जी के परमाणु मॉडल के बारे में, तो ये जो है रदरफोर्ड जी का परमाणु मॉडल है, जहां पर हम लोगों ने ये समझा कि सारे तरफ एक तरफ से नहीं फैला हुआ है, ये जो है सारे आ, मतलब किनारों के भाग में जो है ऋणात्मक आवेश है और बीच में धनात्मक आवेश और आ, न्यूट्रॉन है, मतलब कि ये बीच का जो हिस्सा है जिसको हमने नाम दिया क्या, नाभिक, ठीक है। इसकी नाभिक मतलब बीच में है नाभिक जिसको नाम दिया गया, ठीक है। तो इस तरीके से यहां पर रदरफोर्ड और थॉम्सन जी के द्वारा जो थ्योरी दी गई उसका ये कंक्लूजन है, ठीक है। तो इसके बाद आगे हम समझेंगे कि नाभिक के आकार का आंकलन भी हम कर सकते हैं जो अल्फा कण प्रकीर्णन का प्रयोग किया गया। तो यहां पर हम नाभिक के आकार का आंकलन कैसे करेंगे, इस चीज को हमको यहां पर समझना है जैसे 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 अल्फा कण यहाँ पर क्या होंगे, नाभिक की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। अभी जो हम लोगों ने रदरफोर्ड का जो एक्सपेरिमेंट देखा, वहां पर अल्फा कण नाभिक की ओर जब बढ़ रही थी, नाभिक का स्थिर वैद्युत प्रतिकर्षण बल अधिकाधिक होता है। जैसे कि आप लोगों ने यहां पर इसके पहले जस्ट देखा था कि यहां पर प्रतिकर्षण बल क्या हो रहा था, बहुत ज्यादा अधिक हो रहा था, जिसकी वजह से यहां पर 180 डिग्री के कोण से यहां पर क्या हो रहे थे, जो अल्फा कण है वो लौट जा रहे थे, है कि नहीं। तो यहां पर अल्फा कण की जो गतिज ऊर्जा स्थिर विद्युत स्थितिज ऊर्जा में क्या हो जाती है, बदल जाती है। क्यों बदलेगी? क्योंकि जैसे वो नाभिक के पास पहुंचेगी तो वहां पर क्या करेगा, प्रतिकर्षण का प्रतिकर्षण होगा। अब प्रतिकर्षण होगा तो क्या होगा, थोड़ी देर के लिए वो ठहर जाएगा, जिसकी वजह से वहां पर जो ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाएगी। और जब समस्त गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है, तो अल्फा कण नाभिक की ओर अधिक समीप नहीं जा सकता। यहाँ पर न्यूनतम दूरी, मतलब एक न्यूनतम दूरी होगी, ये दूरी कितनी होगी इसका सूत्र हम लोग यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं, जिसके द्वारा हम लोगों को यहाँ पर नाभिक के आकार का आकलन हो पाएगा। तो एक निश्चित मतलब एक कुछ दूरी पर पहुंचने के बाद वो वहां पर उसके और समीप नहीं जा पाएगा, ठीक है, नहीं जा पाएगा, जिसकी वजह से क्या करेगा, वो जिस मार्ग से आया था उसी मार्ग में वो लौटता है, जिसकी वजह से वो 180 डिग्री के कोण से क्या हो जाता है, प्रकीर्णित होता है। जैसे बाकी सारे प्रकीर्णन यहाँ पर हो रहे थे, तो यहाँ पर नाभिक के पास वाला जो अल्फा कण होगा वो 180 डिग्री से इस तरीके से प्रकीर्णित हो जाएगा, ठीक है। अब हो जाएगा तो यहाँ पर पता चल जाएगा कि यहाँ पर मतलब कि कितनी, मतलब कि कितनी दूरी पर, कितनी दूरी पर जो है क्या हो रहा है कि 180 डिग्री में प्रकीर्णन हो रहा है। वहां से फिर नाभिक के आकार के बारे में हम लोगों को पता चल पाएगा। इस डायग्राम में आप देख पा रहे हो, इस डायग्राम में आप देख पा रहे हो कि ये पूरा जो रेड कलर का यहाँ पर सर्कल बना हुआ है, ये पूरे परमाणु के आकार को प्रदर्शित कर रहा है। बीच का हिस्सा जहां पर हम लोगों ने नाभिक के आवेश को प्लस जेड ई लिया हुआ है और यहाँ पर प्लस टू ई आवेश का अल्फा कण जो है यहाँ पर इस परमाणु की तरफ जा रहा है, तो नाभिक के पास ही केवल ये क्या हो रहा है, ये बिल्कुल 180 डिग्री से इस तरीके से वापस हो रहा है। और यहां पर जितनी दूरी से ये क्या होगा, वापस होगा, वहां से हमको पता चलेगा कि यहां पर जो है इस नाभिक का आकार हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो इसके लिए स्थितिज ऊर्जा का वह सूत्र जो आप लोगों ने आवेश, आवेश दो आवेश की बीच की स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करने के लिए जो आप लोगों ने स्थितिज ऊर्जा का सूत्र पढ़ा था, बिल्कुल वही सूत्र इस्तेमाल करके आप लोगों ने यहाँ पर नाभिक के आकार का आकलन आप नाभिक की त्रिज्या निकाल करके कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं नाभिक की त्रिज्या? सबसे पहले तो आप मेरे को बताएंगे कि स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पर दो आवेश का गुणनफल, दो आवेश का यहाँ पर हाँ बिल्कुल गुणनफल होता है और बटे में क्या होता है, इनके बीच की दूरी। यहाँ पर जो है जितनी दो आवेश का गुणनफल इनके बीच की दूरी, जितने दूरी से यहाँ पर क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा, ठीक है, जितनी दूरी से यहाँ पर प्रतिकर्षण होगा, इस दूरी को हम यहाँ पर क्या कंसिडर कर रहे हैं, आर नॉट कंसिडर कर रहे हैं। और यहाँ पर जो आवेश है तो आवेश की जगह पर आप क्या लिखोगे, एक आवेश तो यहाँ पर टू इलेक्ट्रॉन है और दूसरा आवेश क्या है, जेड ई है। तो बिल्कुल इस तरीके से जब आप पूरा मतलब यहाँ पर कैलकुलेशन करोगे, डेरिवेशन करोगे, ठीक है, तो ये डेरिवेशन आप डेरिवेशन जब आप करेंगे तो आपको यहां पर जो है त्रिज्या के लिए आपको सूत्र मिलेगा। वह सूत्र क्या होगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट यहां पर क्या हो जाएगा, जेड ई का वर्ग, हाँ जेड ई का वर्ग और साथ में यहाँ पर टू भी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो ऊर्जा की बात करी जा रही है ये कौन सी ऊर्जा होगी, तो यहाँ पर जो ऊर्जा की बात करी जा रही है, आर नॉट को हमने उधर पक्षांतर कर दिया है, यहाँ पर ऊर्जा को हम क्या करेंगे, इधर पक्षांतर करेंगे, और ये जितनी स्थितिज ऊर्जा होगी इस स्थितिज ऊर्जा के बराबर ही क्या होगी, गतिज ऊर्जा होगी, जो यहाँ पर प्रतिकर्षण के पश्चात गतिज ऊर्जा के रूप में क्या हो जाएगी, रूपांतरित होकर वापस जिस दिशा से यहाँ पर कण आया था अल्फा कण, वापस उसी दिशा में क्या हो जाएगा, लौट जाएगा। तो यहां पर आप u के जगह में जो है गतिज ऊर्जा के आप यहां पर लिख सकते हो, तो ये हो जाएगा आपका सूत्र, यहां पे आ जाएगा क्या, के, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम यहाँ पर नाभिक की त्रिज्या, यहाँ पर हम लोग जो है यहाँ पर जब यहाँ पर जो है हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है हम लोगों को इस नाभिक का आकार यहाँ पर पता चल जाएगा, इस नाभिक का और इस परमाणु का आकार भी हम लोगों को पता चल जाएगा। इसकी त्रिज्या से हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि यहाँ पर जो परमाणु का आकार है वो कितना है, ठीक है। तो यहाँ पर जब कैलकुलेशन होता है तो ये जो परमाणु का जो आकार है, ये परमाणु का आकार जो है दस की घात माइनस दस मीटर का आपको निकल करके मिलता है। इस दस की घात माइनस दस मीटर के यहाँ पर त्रिज्या, मतलब इस इस क्षेत्र में, ठीक है, इस क्षेत्र में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो है कक्षाओं में घूमते रहते हैं, और इसके अंदर जो नाभिक होता है इसका जो आ, मतलब इसकी जो त्रिज्या होती है दस की घात माइनस चौदह मीटर की, मतलब बहुत ही छोटी त्रिज्या होती है, आ, मतलब एक परमाणु के अंदर बहुत ही छोटा सा क्षेत्रफल जो है ये नाभिक लिया हुआ बीच में केंद्र पर स्थित होता है। तो इस तरीके से नाभिक के आकार का क्या होता है, आंकलन होता है। रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल में अगर आगे हम बढ़ेंगे तो रदरफोर्ड जी ने जो परमाणु मॉडल हम लोगों को सन 1911 में दिया, नहीं, जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था 1911 में, उसके बाद उन्होंने परमाणु मॉडल अपना दिया। कब, 1919 में अपना परमाणु मॉडल दिया, जहां पर जो उन्होंने प्रयोग किया था उसके आधार पर उनको जो निष्कर्ष प्राप्त हुए, ठीक है, तो परमाणु संरचना के इसके लिए जो उनको निष्कर्ष प्राप्त हुए, उन्होंने एक मॉडल प्रतिपादित करके जो है यहाँ पर रदरफोर्ड जी ने दिया, जिसको हम क्या कहते हैं, रदरफोर्ड का मॉडल कहते हैं, ठीक है, रदरफोर्ड का मॉडल कहते हैं। तो जो मैंने आपको अभी अभी बताया अभी अभी बताया, ठीक है, बस वही बातें यहाँ पर जो है उन्होंने बाद में मॉडल के रूप में प्रतिपादित की कि यहाँ पर जो नाभिक होता है, नाभिक जो है यहाँ पर 10 की घात माइनस चौदह मीटर का होगा और ये जो परमाणु है यहाँ पर 10 की घात माइनस दस मीटर का होगा। 10 की घात माइनस दस मीटर आपको पता है कि लगभग एक एंगस्ट्रॉन्ग के बराबर जहां पर इलेक्ट्रॉन्स जो है कक्षाओं में इस तरीके से घूमते रहेंगे चारों तरफ। और यहाँ पर जो इसके नाभिक की जो आ, मतलब ना, नाभिक की जो यहाँ पर त्रिज्या है 10 की घात माइनस चौदह मीटर, काफी छोटी त्रिज्या जिसमें धनात्मक आवेश जो है अंदर में, बिल्कुल आप देख पा रहे हो धनात्मक आवेश यहाँ पर चित्र में देख पा रहे हो, बिल्कुल नाभिक में बहुत ही छोटे से जगह में यहाँ पर बीच में केंद्र पर स्थित होंगे और चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहेंगे। और यहाँ पर यह भी है कि चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स जो घूमते रहेंगे वो बिल्कुल इस तरीके से कक्ष आ, मतलब किनारों पर घूमते रहेंगे, किनारों पर घूमते रहेंगे। और यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉन्स का आ, मतलब ये तो बता दिया गया कि अभिकेंद्रीय बल यहां पर लग रहा है जिसकी वजह से चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, ठीक है, पर लेकिन यहां पर पूर्ण रूप से एक्सप्लेनेशन नहीं किया गया कि अगर मान लो कि यहां पर इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं तो आप ये भी तो सोच सकते हो कि भाई घूम रहे हैं तो उसको एनर्जी भी लगेगी, मतलब कि वहां पर ऊर्जा का उत्सर्जन भी होगा, तो ऊर्जा का उत्सर्जन होते होते हुए ये यहां पर त्रिज्या जो क्या होनी चाहिए, त्रिज्या लगातार घटनी चाहिए, और त्रिज्या लगातार घटते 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 जो है यहाँ पर नाभिक सॉरी नाभिक में नाभिक में ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या होने चाहिए, ये इलेक्ट्रॉन्स जो है इस तरीके से घटते घटते जो है आकर के नाभिक में गिरने चाहिए, ठीक है। लेकिन ऐसा होता तो नहीं है, पर इस चीज का प्रॉपर एक्सप्लेनेशन रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में नहीं किया गया था, ठीक है। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में जितनी बातें मैंने आपको बताई अभी अभी बस उतना ही एक्सप्लेनेशन किया गया, तो जो एक्सप्लेनेशन उनके द्वारा नहीं दिया जा सका। और हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में जो हम आगे पढ़ेंगे, लाइमन श्रेणी, बामर श्रेणी, तो उसके बारे में भी यहाँ पर एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया था, जो इसके परमाणु मॉडल के, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के दोष के रूप में हमारे सामने आया, ठीक है। तो बस इतनी बातें यहां पर जो है बताई गई थी। हाँ, ये भी है कि यहां पर नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार मार्ग में ये घूम रहा है, ये जरूर बताया, पर लेकिन क्योंकि वहां पर उसका पूरा एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया था जिसकी वजह से जाकर के नाभिक में गिर जाना चाहिए, ऐसा हुआ नहीं, लेकिन घूम तो रहा है वृत्ताकार मार्ग में, ये चीज क्लियर था कि घूम रहा है वृत्ताकार मार्ग में, पर क्यों घूम रहा है इसका कारण जो है वहां पर सिद्ध नहीं हुआ था, ठीक है। तो इसके बाद आगे हम बढ़ेंगे, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के बाद हम देखेंगे एक बार। हाँ, ये जो एक्सप्लेनेशन जो ऑलरेडी मैंने बताया, तो चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और जो थ्योरी मैंने आप लोगों को बताई है वही चीजें, सारी चीजें यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है, वही सारी चीजें यहाँ पर लिखी गई है, सारी अवस्थाओं के बारे में यहाँ पर लिखा गया है। अभी केंद्रीय बल लगता है ये भी लिखा हुआ है बिल्कुल, और बिल्कुल ऋणात्मक आवेश है तो धनात्मक आवेश से आवेशित होने चाहिए, लेकिन आवेशित ना होकर के मतलब कि पर फिर भी वो क्या होते हैं, वृत्ताकार मार्ग में घूमते हैं, तो वहां पर आकर्षण बल ही उनको क्या दे रहा है, अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है। तो ये सारी थ्योरी ऑलरेडी जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। हाँ, अब इसके बाद इसके बाद हम इस इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। तो कुल ऊर्जा के बारे में भी बात करेंगे कि यहां पर यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो बिल्कुल नाभिक के समीप होते हैं, बिल्कुल नाभिक के समीप होते हैं। और बिल्कुल यहाँ पर जो है ऊर्जा का उत्सर्जन के बारे में भी बताया गया था। तो ऊर्जा के उत्सर्जन के लिए मतलब जब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नाभिक के समीप होता है तो उसकी ऊर्जा कम होती है, जब इलेक्ट्रॉन नाभिक से दूर होता है तो उसकी ऊर्जा अधिक होती है। इसका मतलब ये हो रहा है कि अगर मान लो कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स हैं और ये यहाँ पर मतलब आ, कहना चाहिए कि ये 10 की घात माइनस दस मीटर के आ, जगह पर जहां पर ये इलेक्ट्रॉन स्वतंत्रता पूर्वक घूम रहे हैं, है ना, तो इसमें ऐसा भी है कि यहाँ पर जो है काफी सारी कक्षाएं होती है, ठीक है, काफी सारी कक्षाएं होती है। तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन्स जो है आ, मतलब कि इस कक्षा से इस कक्षा में भी जो है आ, आते जाते आ जा सकते हैं, ऐसा पॉसिबल होता है। तो यहाँ पर जब नाभिक के पास वाली कक्षा में जब होगा तो वहां पर ऊर्जा अधिक होगी और जब नाभिक से दूर वाली कक्षा में होगा तो वहां पर ऊर्जा जो है कम होगी। तो इसके लिए भी जो है यहाँ पर आ, सूत्र दिया गया, जो सूत्र है E बराबर माइनस ई का वर्ग बटे आठ पाई एप्सिलॉन नॉट और आर। इस तरीके से जो है ऊर्जा के लिए भी सूत्र दिया गया और इसके बारे में हम आगे में डिटेल में भी पढ़ेंगे। इसके डेरिवेशन की अभी आपको जरूरत नहीं है कि उसका डेरिवेशन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और वही बात जो मैंने आपको बताई कि जब इलेक्ट्रॉन नाभिक के समीप होता है तो वहां पर ऊर्जा कम होती है और जब नाभिक से दूर होता है तो क्या होता है, उसकी ऊर्जा जो है अधिक होती है। अब हमको ये देखना है कि रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में क्या दोष है, क्या कमियां हैं, ये हम लोगों को यहाँ पर देखना है। तो क्या कमियां हैं जिसको बताने में जो है रदरफोर्ड जी असमर्थ रहे, जिसको आगे चल के जो नील बोर जी हैं वो क्या करेंगे, अपने परमाणु मॉडल के द्वारा उन सारे दोषों को दूर करेंगे और अपना नया मॉडल देके वो सारी चीजों को एक्सप्लेन करेंगे। देख लेते हैं एक बार रदरफोर्ड जी ने बताया कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं, हाँ भाई ठीक है, और ऐसा होता है तो परंतु इसमें परमाणु के स्थायित्व को नहीं समझाया गया, मतलब कि जो आ, मतलब परमाणु है उसका वो कितना स्टेबल है, है ना, कितना आ, मतलब उसमें किस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स जो घूम रहे हैं उस कित, कितना उसका स्थायित्व कैसे है, उस चीज को नहीं समझाया गया है। यदि क्योंकि यदि इलेक्ट्रॉन वृत्तीय कक्षाओं में चक्कर लगा रहे होते हैं तो विद्युत चुंबकत्व के सिद्धांत के आधार पर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हुए ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा और अंततः इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा खत्म हो जाएगी, जिससे इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिर जाएगा, ठीक है। तो इस बात को, ये बात जो है प्रैक्टिकली संभव नहीं है और इस बात को जो है रदरफोर्ड जी ने सम, सम, समझा नहीं पाए हैं। इस चीज को मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूं। और क्या नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन का वितरण किस प्रकार से होता है, हाँ ये काफी इंपॉर्टेंट है। जो हम इलेक्ट्रॉनों का वितरण जो परमाणु संरचना में आप पढ़ते हो, ठीक है, उस चीज को बहुत अच्छे से यहाँ पर नहीं समझाया गया था। रदरफोर्ड के इस परमाणु मॉडल के आधार पर स्पेक्ट्रम, हाँ परमाणु का जो स्पेक्ट्रम होता है उसके बारे में, स्पेक्ट्रम रेखाओं के बारे में जो है बिल्कुल नहीं बताया गया है, जिसके बारे में हम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में जो आगे चल के हम पढ़ेंगे। तो बोर जी ने अपना परमाणु मॉडल दिया, जिसमें बोर जी ने जो है ये सारी चीजें बताई कि रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में जो भी है, है ना, जो भी उन्होंने बताया उस सिद्धांत को ही इन्होंने क्या करा कि प्लांक के क्वांटम सिद्धांत, प्लांक के क्वांटम सिद्धांत के बारे में आप जानते हो, जिसकी चर्चा इसके पहले के अध्याय में भी हो चुकी है, तो उसके साथ जोड़ करके यहाँ पर रदरफोर्ड की कमियों को जो है दूर कर दिया गया और उसके रिलेटेड जो है यहाँ पर परिकल्पनाएं कुछ दी गई जिसके द्वारा ये सूत्र जो आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये सूत्र जो है प्रतिपादित किए जा सके। ठीक है, तो वो क्या है, तो जब, ठीक है, तो वहां पर उन्होंने ये बताया है कि जब आ, वहां पर आप इलेक्ट्रॉन्स को चारों तरफ घूमते हुए आप देख रहे हो, ठीक है, तो वहां पर अभिकेंद्रीय त्वरण जो है, अभिकेंद्रीय त्वरण लगातार केंद्र की तरफ लग रहा है और यहाँ पर वेग की दिशा लगातार बदल रही है। ठीक है, तो जिस तरीके से आप लोगों ने वृत्त वृत्त में किस तरीके से कोई भी चीज वृत्तीय मतलब सर्कुलर मोशन के बारे में, वृत्तीय गति के बारे में जो आप लोगों ने पढ़ा, ठीक है, तो उस वृत्तीय गति का वहां पर एक्सप्लेनेशन दिया गया कि अभिकेंद्रीय त्वरण के कारण वहां पर जो है इलेक्ट्रॉन्स जो है नाभिक की तरफ गिरेंगे नहीं, बल्कि कक्षा में जो है अभिकेंद्रीय त्वरण के कारण लगातार जो है घूमते रहेंगे। और जब वहां पर कक्षाओं में जब वो घूम रहे हैं, ठीक है, कक्षाओं में जब वहां पर घूम रहे हैं तो वहां पर जो कोणीय संवेग होगा, जब इस तरीके से वृत्तीय गति हो रही होती है और वृत्तीय गति में जो कोणीय संवेग होता है, ठीक है, तो वो कोणीय संवेग जो है आपका यहाँ पर प्लांक के नियतांक मतलब कि h बटे टू पाई के गुणज के रूप में होगा। गुणज का मतलब ये होगा कि इसके साथ किसी भी पूर्ण संख्या का जो पूर्ण गुणज है उसके रूप में होगा। जैसे कि आप सूत्र में देख पा रहे हो n बराबर वन टू थ्री फोर आप ले सकते हो, तो पूर्ण गुणज के रूप में जो है यहाँ पर आपका जो है कोणीय संवेग होगा। ठीक है, यहाँ पर कोणीय संवेग का सूत्र दिया गया है, एमवीआर क्या है, कोणीय संवेग का सूत्र है। आप लोग ऑलरेडी, अब ये चीज आपने इलेवेंथ में पढ़ी है, ये चीज आपने इलेवेंथ में पढ़ी है और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को कोणीय संवेग, वृत्तीय गति, घूर्णी गति, ये सारी चीजें आप लोगों को कुछ तो भी याद होगी, जहां से आप इस चीज को समझ पाओगे कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो है गति कर रहे हैं तो वृत्तीय गति में जो है उसका कोणीय संवेग जो है यहाँ पर एच बटे टू पाई के पूर्ण पूर्णांक पूर्ण गुणज के रूप में यहाँ पर है। और यहां से फिर यहां से फिर से जो है आ, कुछ डेरिवेशंस के थ्रू कुछ डेरिवेशंस के थ्रू एम जो है यहाँ पर परमाणु का द्रव्यमान और इलेक्ट्रॉन्स की चाल है यहाँ पर v और इस परमाणु की त्रिज्या है r, h जो है यहाँ पर प्लांक नियतांक है, n जो है यहाँ पर गुणज संख्या है, ठीक है, कि कितने की गुणज संख्या में यहाँ पर है। और वहां से वहां से जो है यहाँ पर परमाणु की त्रिज्या का सूत्र ज्ञात हुआ बोर के परमाणु मॉडल के अनुसार। इसके पहले हम लोगों ने रदरफोर्ड जी के परमाणु मॉडल का देखा था, यहाँ पर जो त्रिज्या है वो बोर के परमाणु मॉडल के अनुसार है और ये जो है किस पर निर्भर कर रहा है, आप देख सकते हो कि परमाणु का द्रव्यमान फिक्स है, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू फिक्स है, पाई का वैल्यू फिक्स है, प्लांक नियतांक फिक्स है, आवेश का मान फिक्स है। डिपेंड कर रहा है कि इसके गुणज के वर्ग के, मतलब कि कितने गुणज के वर्ग के समानुपाती है। यहाँ पर n की संख्या पर निर्भर कर रहा है, किस पर निर्भर कर रहा है, तो n की संख्या पर यहाँ पर निर्भर कर रहा है, n की संख्या के वर्ग पर निर्भर कर रहा है। ठीक है, तो आप लिख सकते हो कि यहाँ पर ये जो त्रिज्या है वो समानुपाती है किसके, इस पूर्ण गुणज संख्या के वर्ग के समानुपाती है। तो ये हमको बताया कि इन्होंने बोर ने, बोर जी ने बताया, नील बोर जी ने अपने परमाणु मॉडल में, और ये एन की संख्या पर निर्भर कर रहा है, एन की संख्या पर निर्भर कर रहा है। एन क्या है, तो एन जो है यहाँ पर कक्षाओं की संख्या है, कक्षाओं की संख्या है। आप देख पा रहे हो कि नाभिक के चारों तरफ जो है इलेक्ट्रॉन जिन कक्षाओं में घूमते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर एन, यहाँ पर जो कक्षाओं की जो संख्या एन बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन और एन बराबर चार, और जिनका नाम दिया गया के एल एम एन। और वैसे इसके बारे में आप बहुत ज्यादा केमिस्ट्री में डिटेल में पढ़ चुके हो, तो मेरे को काफी ज्यादा चीजें इसमें डिटेल में बताने की जरूरत नहीं है। बोर का परमाणु मॉडल आपका पढ़ा हुआ है, मेरे ख्याल से आप इलेवन से पढ़ते आ रहे हो, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरीके से जो है बोर का परमाणु मॉडल दिया गया है ना। और इसके बाद इस सिद्धांत में भी कुछ सीमाएं रही, ठीक है, इस सिद्धांत में भी कुछ सीमाएं रही। क्या सीमाएं रही देख लेते हैं कि यह सिद्धांत केवल इलेक्ट्रॉन्स वाले परमाणुओं जैसे कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन से के समस्थानिक, एकल आयनिक, हीलियम, द्विआयनिक, लिथियम इत्यादि की व्याख्या कर पा रहे हैं, ठीक है। तो इस सिद्धांत में जटिल परमाणुओं के स्पेक्ट्रम की व्याख्या नहीं की जा सकी, मतलब कि यहाँ पर केवल जो है आ, कुछ छोटी परमाणु संख्या वाले जो है आप कह सकते हो हाइड्रोजन, हीलियम, इनका ही व्याख्या किया जा रहा है, ठीक है। और इसके बाद जब किसी स्पेक्ट्रमी रेखा का उच्च विभेदन क्षमता के स्पेक्ट्रम दर्शी से परीक्षण किया गया तो उसमें एक से अधिक धूमिल सूक्ष्म रेखाएं प्राप्त की गई। स्पेक्ट्रमी की इस सूक्ष्म संरचना को हम बोर के सिद्धांत ने यहां पर नहीं समझाया है। और क्या है कि यहां पर परमाणु की आपेक्षिक तीव्रताओं की भी क्या नहीं की जा सकी है, व्याख्या नहीं की जा सकी है, ठीक है। और इस सिद्धांत से चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र के भी स्पेक्ट्रमी रेखाएं जो हम लोगों ने ऑलरेडी आप लोगों ने विद्युत चुंबकीय विद्युत चुंबकीय वाला जो टॉपिक आप लोगों ने पढ़ा, वहां पर भी आप लोगों ने काफी सारी स्पेक्ट्रमी रेखाएं आप लोगों ने देखी, तो उसकी व्याख्या यहां पर नहीं है, उसकी व्याख्या नहीं है। यह सिद्धांत परमाणु की विभिन्न कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के वितरण को भी नहीं समझा सका है। कक्षाओं को बताया है यहाँ पर, पर यहाँ पर उन कक्षाओं में जैसे के एल एम एन जो हम लोगों ने पढ़ा, वहां पर इलेक्ट्रॉनों का वितरण कैसे है इस बारे में भी व्याख्या नहीं की जा की जा सकी है। तरंग प्रकृति के संबंधों में भी यहाँ पर कोई भी सूचना नहीं दी है। यहाँ पर कण के बारे में, इलेक्ट्रॉन कण है, कण के बारे में ही जो है बताया गया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम कुछ सूत्र देखेंगे जो बोर के अनुसार एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा का क्वांटीकरण है। तो यहाँ पर देखो जो कक्ष त्रिज्या है, परमाणु की जो त्रिज्या है वो यहाँ पर किस पर निर्भर कर रही थी, तो यहाँ पर समानुपाती थी किसके, तो यहाँ पर यहाँ पर जो कक्षाओं की संख्या जो हम लोगों ने पूर्ण गुणज संख्या लिया था उसके वर्ग के समानुपाती है। क्या है, इसके वर्ग के समानुपाती है, इसी पर निर्भर कर रही है। इसी को हम क्या कहते हैं, ऊर्जा का क्वांटीकरण कहते हैं। जैसे कि वहां पर भी आवेश जो है बिल्कुल पूर्ण गुणज के रूप में ही एक से दूसरे में ट्रांसफर हो रहे थे, तो उसी तरीके से यहां पर भी जब हम किसी परमाणु के मॉडल की बात को समझ रहे हैं तो वहां पर भी जो है ये n जो कक्षाओं की संख्या को बताता है, यहाँ पे n जो पूर्ण गुणा संख्या है वो एक कक्षाओं की संख्या को यहाँ पर बता रहा है, जिस पर निर्भर कर रहा है। उससे रिलेटेड डेरिवेशन आप लोगों ने इस चैप्टर में देखे होंगे। एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा है, ठीक है, एनवी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, कोई भी कक्षा हो सकती है, एन मतलब एन का मतलब यहाँ पर एक दो तीन चार के एल एम एन, मतलब कौन सी भी कक्षा की संख्या हो सकती है, जो किस पर निर्भर करिए, गतिज ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा की स्थितिज ऊर्जा पर निर्भर करिए, जिसके द्वारा डेरिवेशन से हम लोगों को यहाँ पर जो है ऊर्जा का, जैसे इसके पहले हम लोगों ने त्रिज्या निकाला था, यहां पर हम क्या निकाल रहे हैं, ऊर्जा का सूत्र यहां पर निकाल रहे हैं। और इस ऊर्जा के सूत्र के द्वारा यहां पर जो है हम लोगों ने आ, क्या निकाला, यहां पर इलेक्ट्रॉन की आवृत्ति के लिए सूत्र निकाला। वैसे आवृत्ति का रिलेशन जो है तरंग दैर्ध्य के साथ एक बटे लैम्डा, तो यहां पर ये जो सूत्र है आपका एक बटे लैम्डा बराबर आर और ये ब्रैकेट में एक बटे एन वन का वर्ग और माइनस एक बटे एन टू का वर्ग। तो यहाँ पर एन वन और एन टू है ना, यहाँ पर जो हम एनवी कक्षा की बात कर रहे हैं तो ये एन वन कक्षा और एन टू कक्षा के लिए बता रहा है। किसके लिए बता रहा है, एन वन कक्षा और एन टू कक्षा के लिए बता रहा है। ये काफी इंपॉर्टेंट सूत्र है क्योंकि इस सूत्र से रिलेटेड आप न्यूमेरिकल भी आपको मिल सकते हैं। अगर आप नीट एग्जाम की बात करोगे, जे डबल एग्जाम की बात करोगे तो वहां पर यह फॉर्मूला काफी ज्यादा काम आता है। और आगे चल के जो आप हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ने वाले हो वहां पर भी ये सूत्र जो है काफी ज्यादा यूज होने वाला है। बोर के मॉडल के अनुसार एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा के लिए हमको ये सूत्र मिला और वहां से हम लोगों को ये आवृत्ति के लिए भी हम लोगों को, या फिर तरंग दैर्ध्य की हम बात कर सकते हैं तो तरंग दैर्ध्य के लिए भी हमको ये सूत्र मिला है। ठीक है, अब हम ऊर्जा स्तर की बात करेंगे, ऊर्जा स्तर आरेख की बात करेंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जैसे कि कोई परमाणु है, परमाणु का ये क्या हो गया, नाभिक हो गया, और इस परमाणु के इस परमाणु के नाभिक के चारों तरफ जो इसकी कक्षाएं हैं, ये एन, एन, एन बराबर वन और ये एन टू बराबर एन बराबर टू, पहली और दूसरी कक्षा जहां पर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स जो है घूम रहे हैं। ठीक है, तो इनकी ऊर्जा स्तर की अगर बात करें तो यहां से जो हम लोगों को ऊर्जा का सूत्र मिला है, ठीक है, यहां पर हम ये सारे वैल्यूज अगर रख दे, प्लांक नियतांक की वैल्यू रख दे, अगर हम ई की वैल्यू रख दे, जेड की वैल्यू रख दे, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू रख दे और द्रव्यमान है ना, यहाँ पर हमको द्रव्यमान का भी वैल्यू पता है, ठीक है, तो ये सारी वैल्यूज रख दे तो हम लोगों को जो है यहाँ पर ऊर्जा का वैल्यू जो है, यहाँ पर ऊर्जा का वैल्यू जो है ये भी जो है आपकी एन की संख्या पर निर्भर कर रहा है, जिस तरीके से त्रिज्या निर्भर कर रही थी वैसी ऊर्जा भी निर्भर कर रही है। तो यहाँ पर पहला जो सबसे पास का कक्षा यहाँ पर है, सबसे पास की जो कक्षा यहाँ पर है, इसकी ऊर्जा यहाँ पर जो है आ, बताई गई है आपको माइनस तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यहाँ पे याद रखना है कि ऊर्जा यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही लिखना है और अगर जूल में है तो इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आप कन्वर्ट कर सकते हो, ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट से जूल में कन्वर्ट करना आपको जरूर पता होगा। ठीक है, और जब ये दूसरी कक्षा में जब पहुंचेगी तो वहां पर इसकी ऊर्जा जो है देखो बदल जाएगी। यहां पर अगर सूत्र में आप जो है एन की जगह, एन की जगह आप अगर क्या रखोगे, दो रखोगे इस सूत्र में, तो यहां से आपको ऊर्जा की जो वैल्यू है वो माइनस तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट। वैसे चाहो तो आप कैलकुलेशन करके देख सकते हो, पर आप ये दो वैल्यूज कम से कम याद रख लो तो ज्यादा बेहतर होगा। पहली और दूसरी कक्षा की वैल्यूज अगर कम से कम अगर आप याद कर लो तो यहाँ पर ऊर्जा में अंतर आपको मिल जाएगा, E two minus E one आपको मिल जाएगा, ठीक है। E two minus E one जब आपको मिलेगा तो यहाँ पर आप लिख सकते हो क्या, माइनस तीन दशमलव चार माइनस माइनस तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो जो भी वैल्यू आपको मिलेगी वो इन ऊर्जा स्तर में जो अंतर है आपको, इन दोनों ऊर्जा स्तर में अंतर है वो आपको प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पर आप जो है पहली और दूसरी आपको वहां पर तीसरी चौथी भी आपको यहाँ पर दी गई है। और फाइनली मतलब कि आ, सारी चीजों को अगर ये देखो, ये लंबा चौड़ा सूत्र आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ये लंबा चौड़ा सूत्र याद रखने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे कैलकुलेशंस यहाँ पर करके आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि सीधा सीधा जो है यहाँ पर जो कक्षाओं की जो संख्या है एन की संख्या के ऊपर निर्भर कर रहा है यहाँ पर ऊर्जा स्तर, ठीक है। ऊर्जा स्तर जो है वो एन की संख्या पर निर्भर कर रहा है। और यहां पर आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन परमाणु की यहां पर बात करी, करी गई है। किसकी बात करी गई है? हाइड्रोजन परमाणु की यहां पर बात करी गई है कि हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स में, हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन्स के ऊर्जा स्तर कैसे होते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन्स के ऊर्जा स्तर आपको दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर जैसे आप N1 की वैल्यू अगर n की वैल्यू अगर आप 1 रखते हैं तो यहाँ पर ऊर्जा आपको दिखाई गई है। और ये सारी ऊर्जाएं आप डायरेक्ट इस फॉर्मूले से जो है कैलकुलेट कर सकते हैं। जो उसके पहले आपको मैंने ऊर्जा का फॉर्मूला बताया था वो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। हाँ, आप डेरिवेशन देख सकते हैं, वैसे डेरिवेशन पूछता भी नहीं है, डायरेक्ट आपको ये फॉर्मूला पूछता है, इसके रिलेटेड आपको ये सारे कैलकुलेशन और ये फॉर्मूला ही आपको आगे काम आना है। हाँ, एक बार वो डेरिवेशन आप देख जरूर सकते हैं, ठीक है, पर आपको अगर परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताऊं तो ये फॉर्मूला आपका जो है महत्वपूर्ण है। और इसके पहले जो आपको ये वाला फॉर्मूला जो मैंने बताया था, ये वाला फॉर्मूला आपका महत्वपूर्ण है। इस चीज को ध्यान रखना है, ऊर्जा स्तर को आपको यहाँ पर समझना है और आई होप कि आप ऊर्जा स्तर को समझ चुके होंगे। अब यहाँ पर ऊर्जा स्तर को समझने के बाद हाइड्रोजन परमाणु का उत्सर्जन वर्णक्रम किस तरीके से होगा, ये चीज आपको समझना है कि जितने भी प्रयोग किए गए उसके द्वारा क्या पाया गया कि हाइड्रोजन परमाणु के उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में दृश्य भाग के अतिरिक्त, देखो आपको स्पेक्ट्रम पूरे पता है, विद्युत चुंबकीय वेव्स आप तरंगे जब आप लोगों ने पढ़ी थी उस चैप्टर में आपको पूरा आ, मतलब आपको स्पेक्ट्रम्स के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आ, बात करी जा रही है हाइड्रोजन परमाणु के उत्सर्जन स्पेक्ट्रम की, केवल और केवल हाइड्रोजन परमाणु के उत्सर्जन स्पेक्ट्रम की बात करी जाती है ताकि हम किसी परमाणु के आ, मतलब किसी परमाणु के लिए समझ पाए तो हम हाइड्रोजन को यहाँ पर जो है कंसिडर करके चल रहे हैं और उसकी स्पेक्ट्रमी रेखाओं के लिए हम यहाँ पर देख रहे हैं कि कहां कहां पर निकलेंगे, उत्सर्जित होंगे। तो दृश्य भाग के अलावा अदृश्य भाग के लिए भी होंगे और अदृश्य भाग में कहां पर होंगे, पराबैंगनी और अवरक्त क्षेत्र जो होगा स्पेक्ट्रम का वहां पर, ठीक है। तो यहां पर इसकी जो वर्ण क्रम है, उत्सर्जन के जो वर्ण क्रम है उसको पांच भागों में जो है डिवाइड करा गया है, जिसमें से सबसे पहला जो श्रेणी है उसको नाम दिया गया है लाइमन। तो बिल्कुल ये सारे साइंटिस्ट के ही नाम है, लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट और फुंड, ठीक है। तो उनके नामों के आधार पर ही उनको श्रेणियों में यहां पर बांटा गया है। पहली श्रेणी लाइमन श्रेणी जो है पराबैंगनी क्षेत्र में जो है, पराबैंगनी क्षेत्र में भी क्या होती है, स्पेक्ट्रमी रेखाएं यहां पर पाई जाती है। बामर श्रेणी की जो है दृश्य प्रकाश के क्षेत्र में स्पेक्ट्रमी रेखाएं आपको देखने के लिए मिलेगी। पाशन श्रेणी में अवरक्त क्षेत्र में, ब्रैकेट श्रेणी में दूर अवरक्त क्षेत्र में और फुंड श्रेणी में जो है दूर, अति दूर अवरक्त क्षेत्र में। बेटा ये जो है नाम है आपके श्रेणियों के नाम है। जब हम वर्ण क्रम की बात करते हैं यहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु के उत्सर्जन वर्ण क्रम की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वर्ण क्रम की जब हम बात करेंगे तो इतने वर्णों में यहाँ पर बांटा गया है जिनके उनके क्रम अनुसार यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। अब इस टेबल में आप क्रम को देख पाओगे, इस टेबल टेबल में आप देख पाओगे क्रम को, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, हमने सबसे पहली श्रेणी की बात करी थी किसकी, लाइमन श्रेणी की हमने बात करी थी, ठीक है। लाइमन श्रेणी की जब हमने यहां पर बात करी थी तो यहां पर आ, मतलब जो आ, परमाणु है, है ना, परमाणु जो है, है ना, अब यहां पर लाइमन श्रेणी में अगर मान लो आप यहां पर देख पा रहे हो, ठीक है, ऊर्जा स्तर यहां पर देख पा रहे हो आप कि अगर n की वैल्यू अगर वन है और वहां पर आपको स्पेक्ट्रमी रेखाएं जो मिलेगी वो कहां पर मिलेगी, बिल्कुल इस ऊर्जा स्तर पर मिलेगी, माइनस तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा स्तर पर, जिसको हम लाइमन श्रेणी के अंतर्गत यहां पर रखते हैं। और इसके बाद बामर श्रेणी की बात आती है तो बामर श्रेणी जो है यहाँ पर माइनस तीन दशमलव चार शून्य इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा स्तर पर यहाँ पर इसकी सारी स्पेक्ट्रमी रेखाएं आपको देखने के लिए मिलेंगी। और यहां पर पाशन श्रेणी की इसी तरीके से n बराबर थ्री जब हम माइनस एक दशमलव पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जब ऊर्जा लेते हैं तो यहां पर आपको जो है पाशन श्रेणी की जो यहां पर ऊर्जा स्तर है, ठीक है, इस ऊर्जा स्तर में माइनस एक दशमलव पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा स्तर में आपको देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद ब्रैकेट श्रेणी की बात करी जा रही है तो इस तरीके से पांचों श्रेणी को यहां पर जो है पांच पांचों श्रेणी को जो है आपको यहां पर दिखाया गया है, दिखाया गया है वर्ण क्रम के अनुसार कि कहां पर स्पेक्ट्रम है। वैसे यहां पर थ्योरेटिकली आपको बता दिया गया था और यहां पर आपको जो है इस डायग्राम में आपको दिखा दिया गया है कि किस तरीके से कहां पर जो है स्पेक्ट्रमी रेखाएं पड़ेंगी, ठीक है। अब यहां पर यहां पर जो आ, मतलब रेखाएं जो पड़ रही है यहां पर आ, उत्तेजन या फिर आयनन विभव क्या होता है इसके बारे में भी हम समझेंगे कि वह जब यहां पर समझेंगे तो ये उत्तेजन विभव और आयनन विभव क्या होता है, तो वह न्यूनतम त्वरक विभव जो किसी इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊर्जा दे सके कि वह इलेक्ट्रॉन किसी परमाणु से टकराने पर उसे उत्तेजित कर सकता है, वो क्या कहलाता है, परमाणु का ऊर्जन या फिर उत्तेजन विभव कहलाता है। अगर किसी भी परमाणु से वो टकरा जाए तो उसको क्या करेगा, उत्तेजित कर देगा। वह न्यूनतम त्वरक विभव जब किसी भी इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊर्जा दे सके कि उससे टकराकर उसको क्या करे, उत्तेजित कर दे, तो वो उत्तेजन विभव कहलाता है। जैसे कि वैसे अगर मैं प्रैक्टिकल आप सिंपली उदाहरण आपको बताऊं, प्रकाश विद्युत प्रभाव टॉपिक जब आप लोगों ने पढ़ा था तो मेटल सरफेस पर फोटॉन पढ़ रहे थे, तो जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहे थे, ऊर्जा दे रहे थे, ऊर्जा देकर उसको उत्तेजित कर रहे थे और उसको गतिज ऊर्जा भी दे रहे थे, ठीक है। तो वहां पर वही बात करी जा रही है कि यहाँ पर भी क्या करा जा रहा है कि मान लो कि वह न्यूनतम त्वरक विभव, मतलब कि त्वरित करने के लिए कुछ ऐसी ऊर्जा आ रही है इलेक्ट्रॉन्स को, वो ऊर्जाएं मिल रही है जो इस इलेक्ट्रॉन को क्या कर रही है, उत्तेजित कर रही है। तो जितनी ऊर्जा पर वो क्या कर पाए, इलेक्ट्रॉन को उत्तेजित कर पाए, वो विभव क्या कहलाता है, उत्तेजन विभव कहलाता है। आयनन विभव की जब हम बात करें तो वह त्वरक वह न्यूनतम त्वरक विभव जो किसी इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊर्जा दे सके कि वह परमाणु को क्या कर दे, आयनित कर दे, तो यहां पर परमाणु का ये क्या कहलाता है, आयनन विभव। अब आयनित कब होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि आयनन आयनित कब होगा, आवेशित कब होगा, हम लोगों ने पढ़ा है चैप्टर वन में कि जब किसी परमाणु का इलेक्ट्रॉन जो है निकल करके दूसरे इलेक्ट्रॉन में चला जाएगा और यहां पर जगह खाली हो जाएगी, जगह खाली जो होगी वो धनात्मक आवेश के रूप में होगी। अब होगा क्या, इससे परमाणु क्या हो गया, आवेशित हो गया, ठीक है। तो कांच की छड़ और रेशम का टुकड़ा याद कर लो, बिल्कुल यहां पर क्या हो रहा है, वस्तु जो है आवेशित हो पा रही है, तो वहां पर वो जो विभव है क्या कहलाएगा, आयनन विभव कहलाएगा। और हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा और विभव के बारे में आपको बताया गया है। तो हाइड्रोजन परमाणु की जो एनवी कक्षा में, ठीक है, अब एन की जगह आप कोई भी वैल्यू रख के देख सकते हो कि कौन सी कक्षा में कितना ऊर्जा होगा, ठीक है, तो कैलकुलेट किया जा सकता है। वही सूत्र जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया है, माइनस तेरह दशमलव छह बटे एन का वर्ग, जिससे जो है ज्ञात करी जा सकती है कि आयनन ऊर्जा या फिर विभव कितना होगा, ठीक है, और कितना होगा इस चीज को ज्ञात किया जा सकता है। अब यहां पर हो क्या रहा है, इसी तरीके से जो बाह्य ऊर्जा, यह बाह्य ऊर्जा जो है, यह ये जो ऊर्जा की जब हम बात कर रहे हैं, ये बाह्य ऊर्जा तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा कहलाती है। क्या कहलाती है, मतलब अगर हम n का मान वन रख दे, n का मान वन रख दे तो वहां पर हम लोगों को क्या मिलेगा, माइनस तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा मिलेगी। और ये बाह्य ऊर्जा ही हाइट, मतलब कि बाह्य ऊर्जा का मतलब इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करने के लिए वहां पर उत्तेजन विभव, उत्तेजन विभव की वजह से वहां पर आयनन विभव हम लोगों को मिल रहा है, या फिर आयनन ऊर्जा की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये वह बाह्य ऊर्जा है जो हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा कहलाती है। और यह ऊर्जा देने के लिए प्रथम कक्षा के इलेक्ट्रॉनों को कितनी चाहिए, प्रथम कक्षा के इलेक्ट्रॉनों मतलब कि n का मान वन रख देंगे तो तेरह दशमलव छह वोल्ट का विभव चाहिए, तो उससे त्वरित हो जाएगा, ठीक है। और यही विभव हाइड्रोजन परमाणु का क्या कहलाता है, आयनन विभव कहलाता है, ठीक है, आयनन विभव कहलाता है। और यहां पर हाइड्रोजन परमाणु के अवशोषण संक्रमण की अगर हम बात करें, ठीक है, हाइड्रोजन परमाणु के यहां पर अवशोषण संक्रमण की जब हम बात करेंगे तो यहां पर क्या होगा, कि हाइड्रोजन परमाणु के यहाँ पर संक्रमण की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपका क्या हो जाएगा, आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर जब N1 है, है ना, और N2 है, अलग-अलग ऊर्जा स्तर है, यहाँ पर अलग-अलग ऊर्जा स्तर है, ठीक है। तो अलग-अलग ऊर्जा स्तर में N1 पर ये n बराबर टू, n बराबर थ्री, n बराबर फोर, है ना। तो यहाँ पर अलग-अलग ऊर्जा स्तर पर आपको मतलब कि हाइड्रोजन परमाणु के अवशोषण संक्रमण की जो है बात करी गई है। तो यहाँ पर जो संक्रमण स्तर की बात करी गई है, ठीक है, तो N1 के लिए आप देख पा रहे हो N1 से N2 पर जा रहा है, है ना, N1 से N3 पर जा रहा है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर अवशोषण संक्रमण की अगर हम बात करें तो जैसे हमारे पास बहुत सारी कक्षाएं हैं, है कि नहीं, बहुत सारी कक्षाएं, तो N1 की बात यहाँ पर हो रही है, N2 की बात हो रही है, यहाँ पर N3 की बात हो रही है, ठीक है। तो अवशोषण संक्रमण की जब बात हो रही है तो अब ये पहले से जब दूसरे में जाएगा या फिर पहले से जब तीसरे में जाएगा, ठीक है, तो वहां पर क्या करेगा, ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा, ठीक है। जितनी पास की होगी वहां पर उतनी ज्यादा ऊर्जा होगी, है ना, जितनी पास की होगी वहां पर उतनी ज्यादा क्या होगी, ऊर्जा होगी, है ना। और जैसे ही अगर मान लो कि ये पहले से दूसरे में गया, पहले से तीसरे में गया, ये इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात करें, ठीक है, इस परमाणु में इलेक्ट्रॉन कक्षाओं में बदलाव किया, ठीक है, तो वहां पर क्या हो जाएगी, ऊर्जा उत्सर्जित हो जाएगी, जहां जिसको हम यहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु के अवशोषण संक्रमण की बात यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद बोर के क्वांटमीकरण के द्वितीय अभिग्रहित का डी ब्रॉगली, डी ब्रॉगली जी के द्वारा किस तरीके से जो है स्पष्टीकरण जो दिया गया है, इसकी हम बात करेंगे, ठीक है। अब आप लोगों ने डी ब्रॉगली जी के बारे में पढ़ा ही है पिछले अध्याय में, ठीक है, किसके बारे में पढ़ा है, डी ब्रॉगली जी के बारे में आप लोगों ने पिछले अध्याय में पढ़ा ही है। अब इस अध्याय में जो हम लोगों ने बोर जी के क्वांटमीकरण के बारे में जो हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है, उसके अनुसार यहाँ पर जो है जो उन्होंने फॉर्मूलाज जो दिए गए थे, ठीक है, वो आपका यहाँ पर डी ब्रॉगली जी के द्वारा स्पष्टीकरण करके बताया गया कि बिल्कुल जो यहाँ पर संवेग की बात करी गई थी, कोणीय संवेग की बात करी गई थी कि इलेक्ट्रॉन जब कक्षाओं में घूम रही है, इलेक्ट्रॉन जब कक्षाओं में घूम रही है, ठीक है, तो ये इनकी जो कोणीय संवेग है वो h बटे टू पाई के पूर्ण गुणज के बराबर जो होगी, इसके बारे में जो है डी ब्रॉगली जी ने भी स्पष्टीकरण दिया और जिसके द्वारा ये सत्यापित हो गया कि बिल्कुल जो है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या है, नाभिक की कक्षा, नाभिक के चारों तरफ कक्षाओं में क्या कर रहे हैं, घूम रहे हैं, ठीक है। और इनके द्वारा ही जिन श्रेणियों के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है, तो जो फॉर्मूला हम लोगों ने देखा था एक बटे लैम्डा बराबर हम लोगों ने क्या देखा था, आर यहाँ पर रिडबर्ग कांस्टेंट है, एक बटे एन वन का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर, और इस सूत्र के द्वारा, इस सूत्र के द्वारा जो है आ, न्यूनतम तरंग दैर्ध्य और अधिकतम तरंग दैर्ध्य हर श्रेणी के लिए निकाला जा सकता है। लाइमन श्रेणी की जब बात करेंगे तो n बराबर एक और यहाँ पर बामर श्रेणी की जब बात करेंगे तो n बराबर दो और n बराबर तीन, n बराबर चार और n बराबर पांच। इस तरीके से हर श्रेणी के लिए जो है यहाँ पर न्यूनतम तरंग दैर्ध्य और अधिकतम तरंग दैर्ध्य की जो है गणना की जा सकी है। और यहाँ पर आपको हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की उत्सर्जन रेखाएं आपको दिखाई गई है, ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पर जो हम लोगों ने पढ़ा था उसको हम स्पेक्ट्रम में यहाँ पर देख रहे हैं, स्पेक्ट्रम लाइंस में हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो स्पेक्ट्रम लाइन आप लोगों ने विद्युत चुंबकीय तरंग में जो आप लोगों ने देखा था, बिल्कुल उन पर ही हम देख रहे हैं कि किस तरीके से दृश्य और अदृश्य दोनों ही प्रकार में, और पराबैंगनी क्षेत्र हो गया, फिर आपका अवरक्त क्षेत्र हो गया, दृश्य प्रकाश का क्षेत्र हो गया, सारे आपको दिखाए गए हैं और आप यहाँ पर देख पा रहे हो। ठीक है, तो जस्ट ये डायग्राम आपको जो है स्पष्टीकरण के तौर पर दिखाया गया है कि जो आप लोगों ने पढ़ा है स्पेक्ट्रम के बारे में, और वहां पर आप श्रेणियों का जो आप लोगों ने यहाँ पर क्या करना चाहिए, विभाजन जो आप लोगों ने किया है, वर्गीकरण जो आप लोगों ने किया है, ठीक है, तो उस वर्गीकरण के आधार पर आपको ये स्पष्टीकरण दिया गया। ठीक है, और ये कैलकुलेशन आपको दिया गया। तो इसके लिए क्वेश्चन आते हैं आपको इस सूत्र से, इसके लिए आपको लाइमन श्रेणी या बामर श्रेणी, ज्यादातर आपको बामर श्रेणी से इस सूत्र पर आधारित क्वेश्चन पूछेगा, जहां पर सिंपली आपको कुछ नहीं करना है। रिडबर्ग कांस्टेंट नियतांक का वैल्यू जो है फिक्स होता है, एन वन और एन टू का मान आपको वहां पर क्वेश्चन में समझना होगा। तरंग दैर्ध्य कैलकुलेट करने के लिए आपको बोल सकता है जो आपको कैलकुलेट करना होगा। तो पूरा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन मेरे ख्याल से काफी ज्यादा आसान सवाल आपको देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपको सारी चीजें इंपॉर्टेंट जो है One Shot में यहाँ पर इस चैप्टर की दे दी गई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको सारी चीजें जरूर एक बार रिवाइज हो गई होगी, समझ आ गया होगा। जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है डायरेक्ट वो फॉर्मूलाज मैं आप लोगों को बता चुकी हूं। और इसके अलावा अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी समस्या हो तो आप कमेंट में लिख करके जरूर बता सकते हैं। और आपको कमेंट में लिख करके जरूर बताना है अगर आपको इस चैप्टर में इसके रिलेटेड और कुछ टॉपिक्स अगर आपको चाहिए या रिलेटेड क्वेश्चंस आपको चाहिए, वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। और बिल्कुल इस तरह से आपका ये चैप्टर का One Shot पूरा होता है। और इसी उम्मीद के साथ कि आपको टॉपिक जरूर अच्छे से समझ में आया होगा, इस क्लास को हम, इस सेशन को हम खत्म करते हैं। और जुड़े रहिए हमारे साथ, बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में, और तब तक के लिए बाय बच्चों।